Hello all of you, सबको मेरा वॉइस आ रहा है कि नहीं आ रहा है? प्लीज सब लोग चैट बॉक्स पे लिख दीजिए। ओके, तो आज के हमारा एजेंडा है, एक सेकेंड, आज का जो हमारा एजेंडा है कि जो रिसेंट CM1 का जो पेपर था दो हज़ार, अ, चौबीस का, तो वो हम लोग करेंगे अप्रैल टर्म का IFoA का, ठीक है। एंड इसके बाद में मैं आपको, अ, जो भी इसके बाद जो नेक्स्ट क्लास होगा इसमें हम लोग थोड़ा डाउट्स कर लेंगे, जो भी आप लोग को जो डाउट्स है नेक्स्ट वीक से, ठीक है। एंड अगर आपका डाउट ज्यादा नहीं होगा तो फिर हम आई आई का पेपर्स कराना चालू कर देगा, ठीक है। चलो, एंड और एक बात, अभी हम लोग रात में क्लास करा रहे हैं इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स का, that is a sort of revision class, तो it is expected कि तुम लोग सब वो क्लास अटेंड कर रहे हैं, नहीं कर रहे तुम लोग का प्रॉब्लम है, बट अगर वो करेगा तो तुम लोग का अच्छे से रिवीजन प्रॉपरली हो जाएगा एक एक करके टॉपिक्स का, ठीक है। तो आइए हम लोग चालू करते हैं आज का क्लास, ठीक है। एंड सबको ऑनलाइन में भी वॉइस आ रहा है, कोई दिक्कत भी नहीं है उसमें, ठीक है। तो आइए हम लोग चालू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन में से चालू करेंगे, लाइन से क्वेश्चन करेंगे। सो CM1 का पेपर IFoA से काफी इजी आने लग गया है रिसेंट टाइम्स में, जो मेरे को जो लगता है विथ, अ, अगर तुम देखेगा रफली 50-50% का एक वेटेज रहता है, ठीक है। 50-50% का एक वेटेज रहता है between the certain cash flows part and the contingencies part, ठीक है। तो तुम लोग को हर चैप्टर पे स्ट्रेस देना पड़ेगा, तुम कोई भी चैप्टर छोड़ के नहीं जा सकते कि ये डिफिकल्ट है, क्योंकि क्या होगा, कोई एक चैप्टर को बंडल करके वो लोग उससे समझ लो कि, अ, 25 नंबर या फिर 30 नंबर का क्वेश्चन दे सकते हैं, तो वहाँ तुम फंस जाएगा अगर तुम्हारा वो टॉपिक नहीं किया हुआ होगा तो, ठीक है। तो इसीलिए आपको सारा चीज अच्छे से करना पड़ेगा, ठीक है। आइए पहला क्वेश्चन पे आइए। कैलकुलेट हम लोग को बोल रहा है पीएमए 92, सब लोग टेबल बुक निकाल लो, 4.25 क्यू 87.25, ठीक है। तो ये हम लोग को कैलकुलेट करने बोल रहा है। 4.25 कौन सा मेथड से बोल रहा है, यूडीडी से बोल रहा है, ठीक है। और पीएमए 92 C20 mortality UDD से बोल रहा है। तो this is 1 minus 4.25 This is one minus four point two five P eighty seven point two five, ठीक है। सो दिस इज वन माइनस, अब अगर आप लोग यहां पर देखेंगे 87.25 है, राइट, तो हम लोग को सबसे पहले जाना पड़ेगा कहां पर, 88 पे। तो हम लोग कितना जिए, 0.75 जी लिए। फिर हम लोग को तीन साल जाना पड़ेगा, 88 से 89, 90, 91, तो तीन साल और जी लिए तो टोटल कितना हो गया 3.75, और कितना जीना है 0.5, तो यहां पर आ जाएगा 91.25, तो ये आ जाएगा 0.5। तो ये हम लोग का ब्रेकअप हो गया, ये हम लोग का ब्रेकअप हो गया। टोटल कितना जी लिए हम लोग 4.25, टोटल हम लोग 4.25 जी लिए, ठीक है। तो कैसे करेंगे ध्यान देना, कैसे करेंगे ध्यान देना, 0.75 0, सॉरी सबसे पहले 0.75 पी 87.25, फिर इंटू करेंगे 3 पी 88, फिर इंटू करेंगे zero point five P ninety one. Is it clear? 87.25 years का जो आदमी है उसको 0.75 इयर्स जियाएंगे तो उसका एज हो जाएगा 88, फिर उसको तीन साल जियाएंगे और फिर जो अब उसका एज हो जाएगा 91 उसको 0.5 इयर्स जियाएंगे, ठीक है। सो इसको अगर हम लोग को सॉल्व करना है तो दिस इज वन माइनस, अब हम लोग क्या करेंगे, P eighty seven by zero point two five P eighty seven into three P eighty eight into, अब ये क्या हो जाएगा one minus zero point five into Q ninety one. Is it clear all of you, yes और नो? देख लो, इसको कॉपी कर लीजिए फटाफट से। ये लोग शॉर्टकट फॉर्मूला लगाया, याद है, T minus S Q X plus S वाला, बट हम लोग इसको फुल प्रूफ पूरा करके दिखाएंगे, ठीक है। इसमें गलती नहीं होगा आपका एग्जाम में। देखो नॉर्मली जो हम लोग जो उस समय जो देखे थे उसमें तीन नंबर में दोनों करने बोलता था, बट यहां पर देखो आपको तीन नंबर में पीएमए 92 सी ट्वेंटी, हाँ उसमें पीएमए 92 सी ट्वेंटी में एक ही करने बोल रहा है, खाली यूडीडी करने बोल रहा है, ठीक है। इसको सॉल्व कर लो फटाफट से, इसको सॉल्व कर लो। पेपर में ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है, बहुत ही मतलब इजी सा पेपर है ये पूरा, ठीक है। फटाफट से देख लो पहला वाला क्वेश्चन को।
ठीक है, हाँ पहला वाला ठीक है, इजी था। आओ दूसरे क्वेश्चन में आओ, क्वेश्चन नंबर टू में आओ। An insurance company is required to pay an annuity annually in advance for 4 years. The first payment is $1.5 million and each subsequent payment is 3% greater than the previous one. Calculate showing all working and using an effective rate of interest of 8% the convexity of the annuity. Convexity निकालने बोल रहा है। Convexity का मतलब क्या होता है? A double dash by A, this is convexity, ठीक है। The company is considering investing in a single zero coupon bond of suitable term to cover the present value of the annuity. Explain if it is possible to find a zero coupon bond such that the fund would be immunized against small changes. नहीं पॉसिबल है। आप एक एनुइटी को एक सिंगल ZCB से कभी भी इम्यूनाइज नहीं कर सकते हो, राइट? आपको मिनिमम कितना चाहिए होगा? दो। Because एक अगर आपने एक जीरो कूपन बॉन्ड लेते हैं तो उसका टाइमिंग ऑफ पेमेंट सिर्फ एक आएगा, मतलब या तो दो साल, पांच साल, दस साल। आपको स्प्रेड को इंक्रीज करना है compare to liability structure, right? Convexity measures the spread of the cash flows. तो अगर आपका एसेट का स्प्रेड ज्यादा होगा तो ही आप आ, मतलब इम्यूनाइज हो पाओगे, राइट? तो एक ZCB से कभी भी इट इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। बट अपने को यहाँ पर दूसरे वाले में इट्स अ थ्योरी क्वेश्चन, तो पहला वाला में अपने को इसको करके दिखाना पड़ेगा। अपने को क्या बोल रहा है, आ, अभी पहले अपने इसका स्ट्रक्चर निकाल लेते हैं एक बार। तो चार ही पेमेंट्स है। पहला पेमेंट है 1.5 का और एनुअली इन एडवांस है, सो 1.5 प्लस 1.5, फिर इसको बढ़ाना पड़ेगा, 1.03 we plus क्या होगा बोलो, 1.1.5 1.03 का स्क्वायर we square, तीन पेमेंट हो गया, प्लस 1.5 1.03 we cube, ये है ना। तो अब इसका अगर हम लोग करेंगे तो 1.5 v to the power 0 है, तो क्या होगा, 0 नीचे आएगा, उसके बाद वाला नीचे आएगा, इंटू 1.5 और पावर में क्या होगा, 2 बढ़ जाएगा, ठीक है। तो पहला वाला तो पूरा 0 हो जाएगा, प्लस 1.5 इंटू 1.03, 1 नीचे आएगा, 2 नीचे आएगा और पावर में क्या होगा, 2 बढ़ जाएगा, फिर प्लस 1.5 1.03 का स्क्वायर, तो 2 नीचे आएगा, उसके बाद वाला नीचे आएगा, पावर में 2 बढ़ जाएगा। Is it okay? फिर प्लस में आएगा 1.5 1.03 का क्यूब, ठीक है। फिर क्या होगा बताना, 3 नीचे आएगा, 4 नीचे आएगा, पावर में 2 बढ़ जाएगा, और डिवाइड किससे करेंगे इसको, प्रेजेंट वैल्यू से करेंगे, ठीक है ना। Is it clear? ठीक है, इसको सॉल्व कर लो। तो ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये वाला इंपॉर्टेंट है। बहुत लोग बोलेगा आई ला इसमें तो वी है ही नहीं, वी है, v to the power 0 है, तो v to the power 0 को अपने को टैकल करना पड़ेगा। To achieve immunization, the spread of assets must be greater than spread of the liabilities. Here the spread of assets is 0 and the spread of liabilities is 3 years. Therefore, the third condition, spread of assets 0 क्यों है? Because एक ही ZCB बोल रहा है ना अपने को, तो एक ZCB से तो इम्यूनाइज नहीं हो पाएगा। एक ZCB का स्प्रेड, स्प्रेड तो दो के बीच में होगा ना, एक में तो स्प्रेड हो ही नहीं सकता है, ठीक है। ठीक है, आओ थर्ड क्वेश्चन में आओ। Three bonds ABC each pay coupons 4% annually in arrears and are redeemed at 103%. The outstanding terms of the bonds are exactly 1, 2 and 3 years respectively. समझा क्या करने बोलेगा? The prices are 104, 105, 106. सारा डिस्क्रीट पॉसिबल स्पॉट और फ्यूचर रेट निकालने बोल रहा है।
नहीं समझा क्या कैसे करना है इसमें? एक, दो और तीन साल का बोल रहा है, एक मैं करके दिखाता हूं। तो पहला वाला क्या बोल रहा है, 104। सो 104 is what, 104 by 1 plus Y one, क्योंकि एक ही है ना, 4% का कूपन मिलेगा और रिडेम्पशन होगा, ओ सॉरी 103% पे होगा रिडेम्पशन, तो it will be 4 plus 103। समझ गया ना? अब यहां से वाई वन निकल जाएगा। दूसरा वाला मैं अपने को बोला है 105 is equal to क्या होगा बताओ, ट्राई तो करो, 4 by 1 plus Y one plus 4 plus 103 by 1 plus Y two का होल स्क्वायर। समझा? इस तरीके से तीनों का पहले डिस्क्रीट स्पॉट निकल जाएगा, और स्पॉट निकल जाएगा तो फॉरवर्ड भी निकल जाएगा। फॉरवर्ड में क्या क्या निकालेगा तुम लोग? एफ वन निकालेगा, एफ टू निकालेगा, एफ वन टू निकालेगा, यही ना निकालेगा। एक साल बाद क्या रेट होगा, दो साल बाद क्या रेट होगा, और एक साल बाद दो साल के लिए क्या रेट होगा, यही तीन निकल सकता है तीन साल में। तो हो गया आठ नंबर। देखो आठ नंबर का क्वेश्चन है, फेल हो गया ना तो देख ले दोबारा हम लोग यहाँ पर एडमिशन नहीं देंगे। आठ नंबर का क्वेश्चन है ये। A bank offers a higher, sorry, a bank offers a 3-year regular savings plan and adds interest in line with the rates calculated in part 1. क्या बोल रहे हैं? A bank offers 3-year regular savings plan and adds interest in line with the rates calculated in part 1. An individual invests 12,000 at the beginning of each of the 3 years. ठीक है? सो टाइम 0, 1 और 2 पे क्या कर रहा है वो? बोलो, टाइम 0 और 1 और 2 पे क्या कर रहा है? 1 0 1 2 पे क्या कर रहा है? 12,000 इन्वेस्ट कर रहा है। टोटल अक्यूमुलेटेड वैल्यू निकालने बोला, क्या बेहुदा सा क्वेश्चन दिया है। तो पहला वाला 12,000 को क्या करेंगे? 1 plus, very good, 1 plus Y three का क्यूब, और फिर एक साल बाद वाले को क्या करेंगे? गलत हो जाएगा। एक साल बाद किया है ना, तो ये लोग तो यही चाहता है कि तुम वाई टू से करो, वाई टू तो होगा नहीं, तो एफ वन टू से करना पड़ेगा। ये लोग तो यही चाहता है, यही तो तुमको फंसाएगा। ये लोग तो यही चाहता है कि तुम उससे करो। वाई टू तो 0 से 2 के लिए है ना, 1 से 2 के लिए, 1 से 3 के लिए थोड़ी है। तुमको तो ये लोग 90% यहां पर फंस जाएगा। ये 0 है, ये 1 है, ये 2 है और ये 3 है। तुमको चाहिए यहां से यहां, यहां से यहां और यहां से यहां, ठीक है। बट वाई टू तो यहां से यहां के लिए है, ठीक है। वाई वन तो यहां से यहां के लिए है, ठीक है ना। तो ये एक तो था, बाकी तो इजी है इसमें, देख लो इसको, ठीक है। ऐसा तुम लोगों को डाउट्स है क्या? मतलब F one two and F two one, yes. तुम लोगों को डाउट्स है क्या पूरा करिकुलम में कहीं पर भी, इंस्टीट्यूट का मैट, IFoA का पेपर, तेरे से नहीं पूछ रहे हैं, बोलो, है रिवीजन नोट्स में है, ठीक है।
और ना हम लोग कम्युनिटी में डाले हैं, हम लोग का ना पहले का सारा पेपर सॉल्व कराया हुआ है। सितंबर 2023 जैसे तुम्हारा रिवीजन नोट में नहीं है, अप्रैल 2023 जैसे तुम्हारा रिवीजन नोट में नहीं होगा, तो ये सब तुम लोग उससे कर लेना, मेरा सारा कराया हुआ है, ठीक है। एक काम करते हैं, रिवीजन नोट में जो डाउट्स है ना वो हम जैसे, अ, ले लेंगे, ठीक है। हम लोग आईआई का भी पेपर थोड़ा कर लेते तो हम लोग का कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाएगा। एग्जाम तो कितना 8 और 9 को है ना, 9 और 10 को है ना, अपने पास बहुत टाइम है अभी तो। जैसे नेक्स्ट वीक टाइम है, उसके बाद वाला वीक तो 2 वीक यहाँ हो गया, और सितंबर का, अ, फर्स्ट वीक तो मैं बाहर जा रहा हूँ, तो सेकेंड वीक में टाइम है अपने पास। सेकेंड वीक में तो एग्जाम है शायद, मंडे है ना, हाँ तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ठीक है। अभी ये 2 वीक में करा दूंगा, फिर उसके बाद मेरे टाइम नहीं है, ठीक है। Question number 4, an individual pays 4,000 into a savings account for 10 years. During the first 4 years, the payments are made quarterly in advance. For the remaining years, the payments are made continuous. ठीक है। The investor achieves a yield of 6% for quarterly on the investment. क्या बोलेंगे? 4,000 into a savings account, कुछ नहीं बोला है तो क्या मान के चलेगा? ओ बोल दिया है, पहला 4 साल क्या है, quarterly in advance. So 4,000 S due 4 4 into, no wait, अपने को क्वार्टरली दिया है ना, तो अपने फिर वैसे ही करते हैं। 4 साल में कितना क्वार्टर होता है? 16 होता है ना। So S due 16 at the rate 1.5%। उसके बाद 6 साल में कितना क्वार्टर होगा? 6 साल में 24 क्वार्टर होगा, तो 1.015 टू the power 24, ये पहला वाला पार्ट खत्म। फिर उसके बाद प्लस 4000 एस बार, ठीक है। नहीं बट यहां पर फिर ये भी गलत हो गया मेरा, अगर मैं यहां पर क्वार्टर्स में कर रहा हूं तो ये फिर 1000 होगा। देख रहा है कितना गलती का स्कोप है, कितना गलती का स्कोप है। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि फ्लो में नहीं है ना, इतना दिन से हम क्लास नहीं लिया। तुम लोग, तुम लोग को भी क्या करना है, it's all about the flow, कि तुम कितना फ्लो में टुवर्ड्स the end जाते थे। अभी क्या होगा ना, तुम लोग सब क्या करेगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करेगा, तुम लोग बोलेगा हम देख लेते खाली, क्योंकि तुम लोग को लग रहा है 400 क्वेश्चन है पूरा रिवीजन नोट में, इंस्टीट्यूट का मैट भी करना है, तो तुम लोग को क्या लग रहा होगा हम खाली क्वेश्चन देख लेते हैं। देखने से नहीं होगा, तुमको उसको सॉल्व करना पड़ेगा। You need to be in that flow. तुम सारा क्वेश्चन मत बनाओ, जो डिफिकल्ट है, हर टॉपिक है एकदम जाड़ा जाड़ा क्वेश्चन है, तुम वो ही बनाओ। वो फ्लो में रहना पड़ेगा, प्रैक्टिस। मेरा जो फ्रेंड है Praveen संचेती, वो अभी इन्वेस्टमेंट बैंकिंग है बॉम्बे में, वो पढ़ाता है हायर लेवल पेपर। उसमें मेरे में सिर्फ एक ही फर्क है, हम भी खाली देख लेता था। एक एवरेज स्टूडेंट और एक रैंकर में सिर्फ यही फर्क होता है। वो क्या करता है ना, वो हर चीज को पूरा एंड तक सॉल्व करता था और हम खाली देख लेते थे। यही प्रॉब्लम है, तुमको उसको पूरा एंड तक सॉल्व करना पड़ेगा, जितना हो सके बार बार सॉल्व करना पड़ेगा। Practical means you need to solve it, देखने से नहीं होगा।
क्योंकि तुमको देखने से तो समझ में आ ही रहा है कि क्वार्टर ये है, बट जब तुम करने जाएगा तो तुम चार हजार बैठाएगा, तुम ड्यू भूल जाएगा, तुम सोलह की जगह चार कर देगा, ठीक है। अब यहां पर भी यही होगा, यही तो होना चाहिए ना, one thousand, one thousand S bar twenty four I is what, zero point zero one five हो गया। क्लियर है? हाँ, फाइव डेफर्ड एट क्यू फिफ्टी है बेटा, तो पांच साल जी के आठ साल के अंदर मरेगा, ना कि आठ साल जी के पांच साल के अंदर मरेगा। मॉक टेस्ट, ओ हाँ मॉक टेस्ट दे दिया तुम लोग सब? क्यों भैया, दोनों दे दिया, तीनों दे दिया, तुम क्यों नहीं दी? मैंने एक का तुम खाली पेपर ये दियो अभी तक, तुम, तुम दे दिया, तुम आज मॉक दोगी पहले, ठीक है। अरे तो उससे क्या प्रॉब्लम है, तो, तो डेडलाइन तुम लोग ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है। देखो first come first serve basis में चेक होगा, मतलब वो तो लाइन से ही आ रहा है ना, तो तो जैसे जैसे पेपर आएगा वैसे वैसे ही, तो ये तो बोलना चाहिए था ना एक बार। प्लीज सब लोग मॉक चेक करो यार, मॉक, मॉक प्लीज सब लोग सबमिट करो यार, मॉक सबमिट करो प्लीज, ठीक है। ये वाला, हाँ चलो आओ पांचवा क्वेश्चन में आओ। मॉक के भी डाउट्स वगैरह ले लूंगा, ठीक है, उसमें प्रॉब्लम नहीं, मैं तो तबीयत ठीक नहीं था, मैं क्लास करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं उसमें। छह सात आठ भी फ्री हूं तो छह सात आठ भी क्लास करा दूंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। A life insurance company uses the following three state continuous time Markov model with constant forces of transition sigma and mu to price a sickness policy. ठीक है, तो हम लोग को सिकनेस पॉलिसी में ये दे दिया, ये हेल्दी है, ठीक है, यहां पर सिक है, ठीक है, और यहां पर डेड है। तो बेसिकली हेल्दी से सिक का है सिग्मा और हेल्दी से डेड का है mu. The company issues a 25 year policy to a healthy life age 35 exact. तो एक्स हम लोग को दे दिया है 35, ठीक है, और एन हम लोग को दे दिया है 25।
One lakh fifty thousand payable immediately on death from the healthy state, 3 lakh payable immediately on becoming sick, 500 payable at the end of the term of the policy if no claim has been made on the policy. The total EPV of the benefits we need to calculate. Mu दे दिया है, सिग्मा दे दिया है, एंड फोर्स ऑफ इंटरेस्ट भी दे दिया है, ठीक है। सो, सबसे पहले आप निकालो इसमें TP thirty five H H. So this is what exponential minus integration 0 से t mu plus sigma ds, ठीक है ना। So this is what exponential minus integration 0 से t 0.025 plus 0.001 ds, ठीक है। So this is equal to exponential minus 0.026 t, ठीक है। और इसको हम लोग T P thirty five H H bar भी बोलते हैं। सॉल्व करो। अब जैसे इसके बाद में हम लोग को अगर वो निकालना है डेथ बेनिफिट, तो 1,50,000 0 से 25 T P thirty five H H, discounting factor is e to the power minus zero point zero five T, ठीक है, इंटू म्यू डी टी। तो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं? 1,50,000 0 से 25 e to the power minus zero point zero two six T e to the power minus zero point zero five T, ठीक है। म्यू का वैल्यू क्या दिया हुआ है? Into zero point zero two five D T, ठीक है। इसके बाद में आ, तीन लाख इंटीग्रेशन जीरो से twenty five T P thirty five H H into e to the power minus zero point zero five T into zero point zero one D T sigma. तो इस T P thirty five H H का यही वाला वैल्यू हो जाएगा, ठीक है ना। इसको सॉल्व कर लेंगे, हम लोग का आंसर आ जाएगा। और एक नो क्लेम बेनिफिट है five hundred into twenty five P thirty five H H bar, which is H H only because मैंने रिवर्स आना पॉसिबल नहीं है, into e to the power minus zero point zero five into twenty five. तो टोटल प्रीमियम इन तीनों को सम करने से अपना आ जाएगा। देख लो इसको। Sir when we are showing, sir is it mandatory to show these steps और we can, no no we, it is mandatory to show these steps. जितना आप डिस्क्रिप्टिव वे में लिखेंगे गुंजन चांडक, उतना नंबर आपको ज्यादा मिलेगा। Sir when sir when we are showing the integral expression of the present value, do we need to write mu as, uh, mu तो कांस्टेंट दे दिया है ना, तो फिर कोई दिक्कत नहीं, आप म्यू लिखोगे तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। Mu thirty five plus T makes sense when mu varies with age as well as duration. Double zero point double zero one है क्या? Premiums are payable continuously for the term of the policy while the policy holder is in healthy state. Write down an integral formula for the expected present value of the annual premium. You are not required to do any calculation. ठीक है, तो प्रीमियम के लिए हम लोग क्या बोल सकते हैं? प्रीमियम के लिए इट्स पी इंटीग्रेशन जीरो से twenty five T P thirty five H H bar into e to the power minus zero point zero five T D T. ठीक है, फिर इसको सिंप्लीफाई थोड़ा बहुत कर लेना, बट सॉल्व करने मना किया है। फिर बोलते हैं the company is investigating introducing a new death benefit that is payable on death from the sixth state. To value this benefit, the transition probability TP35HS would be required. Write down an integral formula for TP35HS in terms of other transition probabilities and forces. You are not required to do any calculations. So, T P thirty five H S is equal to integration zero से T S P thirty five H H bar, पहले हेल्दी था, फिर फोर्स लगा थर्टी फाइव प्लस एस पे, ठीक है, और फिर बैलेंस टाइम के लिए वो सिक था, T minus S P thirty five plus S S S bar, ठीक है, डी एस। क्लियर है? हाँ, देखो लास्ट वाले इक्वेशन में क्या हो रहा है, हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग को बोला T P thirty five H S, जब मैं टी पे देखूँगा तो हेल्दी आदमी सिक दिखना चाहिए, तो एस तक वो हेल्दी था, S is any time period between zero and T, फिर उस पर फोर्स ऑफ सिकनेस लगा और फिर वो टी तक सिक था, ठीक है। आप ये वाला बार हटा भी दोगे ना दोनों से तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, because trip possible नहीं है। लाइक हेल्दी से सिक जा सकते हैं बट वापस नहीं आ सकते, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन में आओ। A government issues a fixed interest security paying coupons at the rate of 8% per annum quarterly in arrears. The security is to be redeemed at 103% on any coupon payment date from 15 to 18 years after issue, with the exact date of redemption at the discretion of the government. Investor A, who is liable to pay income tax 20% and capital gains tax 25%, purchases the fixed interest security on the date of issue at a price that gives a net yield to redemption 6.2% effective. Calculate showing all, all working the price per 100 nominal paid by investor. ठीक है ना? तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा? Capital gains test. So 1 minus T1, तो क्या है बताओ, टैक्स रेट क्या है? 20% है। So 1 minus 0.2 into D by R, हाँ कितना आ रहा है ये? और एक हम लोग को करना है, अ, I P, तो कितना बार साल में हो रहा है पेमेंट? 4 बार हो रहा है ना, तो अपने को निकालना पड़ेगा I four at the rate what, 6.2%। Solve करो, Zero point I four तो हम लोग का आएगा zero point zero six zero six zero eight five one one, फिर और ये आएगा अपना zero point zero six two one three, है ना। तो इसका मतलब क्या है, ये बड़ा है और ये छोटा है, तो मतलब क्या होगा, कैपिटल, कैपिटल लॉस में वर्स्ट केस सिनेरियो क्या हो जाएगा, कैपिटल लॉस में Best क्या होता है सबसे लास्ट में, है ना, तो वर्स्ट क्या हो जाएगा सबसे पहले, मतलब क्या हो जाएगा, तो 15 इयर्स को लेके सम को करना है। क्या चीज एटलीस्ट नहीं, मतलब 6.2 है तो वर्स्ट केस सिनेरियो लेके ही करना है, ठीक है। सिक्स नहीं, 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 6.2% बोल दिया ना, मतलब यील्ड टू रिडेम्पशन अपने तो वर्स्ट टू वर्स्ट ही निकालेंगे ना, why we will calculate best to best. आप कोई भी इन्वेस्टर को अगर कोई चीज बोलोगे तो वर्स्ट टू वर्स्ट बताते हो, Best टू Best नहीं बताते हो, ठीक है। आपको तो यहाँ पर एक चीज जो क्वेरी आ रहा है कि आप ये मतलब क्यों नहीं बोला है एटलीस्ट, तो वो इंप्लाइड है कि वो एटलीस्ट है, इंप्लाइड है कि वो एटलीस्ट है, क्योंकि खराब से खराब में उसको 6.2 दिलाना है मेरे को, ठीक है। तो अपने अभी जब सॉल्व करेंगे तो अपने क्या बोलेंगे, लॉस है तो कैपिटल गेन्स का तो कोई सवाल ही नहीं उठता है, तो price is what, eight into zero point eight, A fifteen four, साल में 4 बार कूपन पेमेंट हो रहा है, at the rate 6.2% plus 103 V to the power 15 at the rate 6.2%। तो ये जो आपका जो प्राइस आएगा this will be 104.54281, ठीक है ना। इसके बाद में बोल रहा है investor A sells the fixed interest security 5 years after purchase to investor B for 106। तो अपना जो सेलिंग प्राइस आ रहा है वो कितना आ रहा है, 106.50। Calculate using linear interpolation and showing your working the net effective yield investor A earns on the total transaction. तो इन्वेस्टर ए का अगर हम लोग देखेंगे वो खरीदा इतना में और वो बेचा इतना में, तो उसका कैपिटल गेन कितना आ रहा है 106.50 माइनस 104.54281, तो ये उसका कैपिटल गेन आ जाएगा, राइट। तो कैपिटल गेन पे क्या लगेगा, कैपिटल गेन टैक्स। तो उसका इक्वेशन क्या बनाएँगे, इन्वेस्टर ए का परचेज प्राइस है 104.54281, now this is equal to 8 into 0.8 into A, 5 साल के लिए रखा, एक साल में 4 बार कूपन पेमेंट हुआ, राइट। उसका यील्ड अपने को निकालना है, प्लस अपना ये जो डिफरेंस है कैपिटल गेन का आ रहा है 1.95 seven one eight zero four zero six, इसका जो है पच्चीस परसेंट, इसका जो है पच्चीस परसेंट क्या है बताओ? इसका जो है पच्चीस परसेंट अपना टैक्स लगेगा तो zero point four eight nine two nine. तो अपना जो सेलिंग प्राइस है one zero six point five zero, इससे अपना पॉकेट से कितना निकल जाएगा? Zero point four eight eight nine, sorry zero point four eight nine two nine, zero point four eight nine two nine अपना निकल जाएगा, राइट? तो ये अगर अपना निकल जा रहा है तो फिर कितना क्या हो रहा है बताओ? V to the power five, right? ये अपने को सॉल्व करके निकालना है। वो लोग बोला इंटरपोलेशन, बट अपने तो एग्जैक्ट करके फिर दिखाएँगे ना कि इसके और इसके बीच में है, वो तो अपने करते ही है एक्स माइनस एक्स वन वाला जो चीज है, ठीक है। Sir if there is no death then also we have to add PSS. If there is no death मतलब संस्कृति में समझा नहीं आपका question. We will not subtract capital gain from part one. पहले वाले में तो कैपिटल लॉस हो रहा है विशाखा, कैपिटल लॉस पे थोड़ी टैक्स लगेगा। आओ ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर सेवन पे आओ। Determine the missing entries A and B for the following multiple decrement table. ठीक है, तो ए, ये तो बहुत इजी है, क्या होगा पहला वाला बताओ? ए और बी निकालना है क्वेश्चन में। कौन सा क्वेश्चन पढ़ रही हो तुम, नींद में हो क्या? Nine six seven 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 minus one twenty five minus three zero five zero, हाँ ठीक है, वही बोलना था मतलब, ठीक है ठीक है। तो पहला वाला तो आएगा nine six seven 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 minus one twenty five minus three zero five zero. फिर उसके बाद दूसरा वाला में अपने को बोला है ए डी फिफ्टी फोर निकालने ना, सो अपने कैसे कर सकते हैं, eight seven five nine two, इसको एक्स ले लो, minus x minus two double five zero is what, eight four ठीक है, तो ये अपना आ जाएगा। फिर उसके बाद में बोला life age 50 exact will not be in the population at the end of the fifth year, will not be in the population at the end of fifth year. तो मतलब 5 साल में वो पॉपुलेशन छोड़ देगा, तो अपने कैसे निकालेंगे? 1 lakh minus 84906, excellent. So 1 lakh minus 84906 by 1 lakh, ठीक है, ये पहला वाला हो गया। फिर उसके बाद बोलता है life age 54 exact will remain in the population for at least 2 years, ठीक है, तो 82665, 82665 बाय क्या हो जाएगा बताओ? 87592, एक्सीलेंट। फिर इसके बाद में life age 55 exact will die during the next 3 years, will die during the next 3 years, 55 है ना, तो 141, 148, 155 होल डिवाइडेड बाय 84906, बट ये लोग कुछ और ही किया है, हाँ ठीक है यही किया है, ये लोग किया है 141 plus 148 plus 155 whole divide by persons alive at the age of 55 which is 84906। उसके बाद में 50 we will draw between exact ages of 55 and 59, तो 55 से 59 के बीच में जितना भी सारा चीज है, माने 141 2100, 148 1400, 155 950, 162, ये सब जो भी सब चीज है सबको सम करना पड़ेगा सबसे पहले तो मेरे को। ओ विड्रॉ बोला है, ठीक है, 55, 56, 57, 58, 59, 5 साल का खाली विड्रॉ लेना है, sorry sorry, so any decrement नहीं है, विड्रॉ है, ठीक है। तो विड्रॉ में अपने क्या क्या लेंगे, 55 से between the ages of 55 and 59 बोला है ना, तो 55 वाला जो फिगर है that is for 55 to 56, ये सब थोड़ा समझना पड़ेगा। तो 55 से 56, 56 से 57, 57 से 58 एंड 58 से 59, ये सब है ना, तो अपने को 4 लेना पड़ेगा, ठीक है। तो 4 में अपने लेंगे 55 से चालू करेंगे तो 2100, फिर अपने लेंगे 1400, फिर अपने लेंगे 950 और फिर अपने लेंगे 700, ठीक है। इसको डिवाइड करेंगे अपने 84906 से, एट फोर सॉरी ए, एक लाख लेंगे, एक लाख लेंगे, ठीक है। A surprisingly large number of candidates did not know how to calculate these probabilities. ये एग्जामिनर का कमेंट है। Sir in question five how to find TPHS. Sir इसमें कौन सा फॉर्मूला लग रहा है? युगल अग्रवाल नालायक, कौन सा फॉर्मूला लग रहा है? मतलब नॉर्मल, नॉर्मल प्रोबेबिलिटी पहला क्लास में जो कराया था वो वाला फॉर्मूला लग रहा है। कौन सा फॉर्मूला लग रहा है? फेवरेबल बाय टोटल कर रहा हूं। Sir in question five how to find TPHS, तो मैंने बताया ना, दोबारा बता दे रहा हूं। देखो इसमें क्या हो रहा है, अपने को क्या चाहिए इसमें ध्यान सुनो। अपने को चाहिए कि पैंतीस साल का आदमी, जब मैं चेक कर रहा हूं, ठीक है, मैं यहां चेक कर रहा हूं, ये ड्यूरेशन जीरो है, मैं फिर यहां चेक करूंगा थर्टी फाइव प्लस टी में, तो यहां वो हेल्दी है और यहां पर वो सिक हो जाना चाहिए। तो वो सिक कहीं यहां हुआ होगा, तो यहां से यहां तक वो क्या है, हेल्दी है, तो वो मैंने लिखा है। इसको तुम एस मान लो, ये टाइम पीरियड को तुम एस मान लो, ठीक है। तो वहां तक वो हेल्दी था, फिर उस पर फोर्स लगा, तो ये टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव प्लस एस, और फिर बैलेंस जो टाइम पीरियड था यहां से लेके यहां तक वो क्या था, सिक था, तो टी माइनस एस का टाइम पीरियड है ना ये। तो अगर ये तुम्हारा एस है तो ये पूरा टी माइनस एस होगा, तब ना ये पूरा टी होगा, ये पूरा टी होगा, ठीक है, यही चीज है। So please show two part B. Two का पार्ट बी क्या था बताना, क्वेश्चन पढ़ो एक बार, टू का पार्ट बी में क्या था? नहीं नहीं, टू का पार्ट बी ये पहले वाला इसमें।
A life ages 54 exact will remain in the population for at least two years.
हम्म,
A life ages 54 exact will remain in the population for at least two years.
हाँ, तो ये दो साल जीने का प्रोबेबिलिटी है। This is two A P fifty four which is A L fifty six by A L fifty four.
Sir, in question number 6, why we have subtracted capital gain from sale price? 6 part 2. हाँ, तो 6 पार्ट 2 में क्या हो रहा है? 6 का पार्ट 2 में, इन 6 पार्ट 2 क्या हो रहा है? हम लोग क्या कर रहे हैं? हम लोग का सेलिंग प्राइस है 106.5 और हम लोग का जो परचेज प्राइस है 104 पॉइंट समथिंग। तो सेलिंग प्राइस is greater ना, सेलिंग प्राइस is greater. पहले वाले पार्ट में क्या हो रहा था? पहले वाले पार्ट में I was holding it to the redemption and the redemption is how much? 103. But I am not redeeming it at 103, I am selling it to someone at 106.5. So if you see, when compare you this, when you compare this with 103, you have made a capital loss. But when you are comparing this with the selling price of 106.5, you have made a capital gain. So that is why in the first we made a capital loss, so there is no tax. In the second part, when we are selling at 106.5, so there is a capital gains, and so there is a capital gains tax, which we have subtracted from the selling price, because the whole gain is not submitted to the government, only the tax part is submitted to the government, which is 25% of the gain. Clear है? Okay, next question number 8. लिखना पड़ेगा, यस लिखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 8 में आओ। A pension scheme provides retirement benefits to a group of 200 pensioners, currently age 65 exact. So हम लोग को X दे दिया है 65, ठीक है। The scheme pays an annual income of 19,000 annually in arrears if the pensioner is alive. A lump sum of 50,000 is paid at the end of the year of death. During the first year, 3 members died. Calculate showing all working the mortality profit loss. Explain why the mortality profit loss has arisen. 6% AM92 ultimate. तो ये बहुत सिंपल है, ठीक है। ईयर एंड पे जो रिजर्व है, ईयर एंड पे जो रिजर्व है वो क्या होगा? 50,000 A sixty six plus 19,000 A sixty six, small A sixty six, ठीक है। तो ये जब आप सॉल्व कर लेंगे आपका आएगा 197370। आपका डी एस ए आर क्या आएगा? अगर आप पहला साल का ही बात हो रहा है, पहला साल में मर जाएँगे तो कितना होगा? 50,000। और अगर आप जी जाएँगे तो क्या होगा? वी बनाना पड़ेगा हम लोग को, राइट। अगर आप जी जाएँगे तो हम लोग को वी बनाना पड़ेगा। और एक जो चीज है वो है कि मतलब आ, यहाँ पर क्या हो रहा है ना, एनुइटी जो मिल रहा है वो एडवांस में नहीं मिल रहा है, वो ईयर एंड पे मिल रहा है। तो एक तो ये है डीएसएआर प्लस आपको वो जो 19,000, आपको वो जो 19,000 ईयर एंड पे पे करना पड़ता है वो आपको नहीं पे करना पड़ेगा। So again there is a minus of नाइनटीन थाउज़ेंड याद आ रहा है? क्योंकि ईयर एंड पे पेमेंट हो रहा है ना। तो डीएसएआर मतलब क्या होता है? अगर इंसान मरेगा तो कितना माइनस जिएगा तो कितना? जिएगा तो मैं वी बनाऊँगा, मरेगा तो पचास हज़ार का पेमेंट करना पड़ेगा, यही है। बट अगर वो मर जाता है तो जो पेमेंट होगा सिक्सटी, मैंने बेसिकली पहला साल के एंड पे जो पेमेंट होगा तो नाइनटीन थाउज़ेंड का वो मेरे को नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि वी में क्या है? वी में तो सिक्सटी सिक्स से है ना, बट सिक्सटी फाइव जब वो पूरा जिया, सिक्सटी फाइव से चालू हो रहा है, चीज समझो, सिक्सटी फाइव जब उसका बर्थडे हो गया, सिक्सटी फाइव कंप्लीट हो गया, तो सिक्सटी सिक्स जब उसका होगा, एक साल कंप्लीट होगा, तो मेरे को नाइनटीन थाउज़ेंड देना पड़ेगा। और ये वाला में क्या है, ये वाले में तो तुम्हारा सिक्सटी सेवन से इंक्लूडेड है ना। ए सिक्सटी सिक्स क्या होता है, VP sixty six. VP sixty six का मतलब क्या, आप एक साल जियोगे, आप जब सिक्सटी सेवन टर्न करोगे तो आपको एक एनुइटी मिलेगा नाइनटीन थाउज़ेंड का, ठीक है। सो बेसिकली इसलिए एक नाइनटीन थाउज़ेंड एडिशनल हमारा यहाँ पर माइनस होगा, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद में अपने जब ईडीएस निकालेंगे तो ईडीएस में क्या हो जाएगा, दो सौ लोग हैं इंटू मरने का प्रोबेबिलिटी क्या है पहला साल में क्यू सिक्सटी फाइव इंटू अपने को करना पड़ेगा डीएसएआर, ठीक है। और एक्चुअल अपने को बोला है कितना लोग मर गया है, तीन लोग मर गया, राइट, तीन इंटू डीएसएआर, ठीक है ना। सो ये अपना आ जाएगा, ये अपना जो है ये अपना आ रहा है minus one sixty six three seven zero. क्यों माइनस क्यों आ रहा है, डीएसएआर नेगेटिव है क्योंकि अगर कोई एनुइटी वाला आदमी मर जाता है तो it's a party. क्यों पार्टी है मेरा, क्यों पार्टी है मेरा, क्योंकि मेरे को उसको पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, लेकिन हम तो उससे लमसम में ले लिए होंगे पूरा जो भी लेना है। पेंशन का नियम क्या होता है, आप जब आप जब कमाने लगेंगे तो जो नेशनल पेंशन सिस्टम होता है उसमें क्या होता है कि एक रेशियो होता है। रेशियो क्या बोलता है, आप पूरा पैसा, जैसे आप अभी जीवन भर पूरा कमा रहे हैं तो जब आप काम करते हैं तो आपका सैलरी का पांच परसेंट दस परसेंट कटता है और वो पेंशन में जमा होता है कि जब आप सिक्सटी फाइव के हो जाएँगे या फिर जब आप सिक्सटी के होंगे, आप रिटायर हो जाएँगे, तो फिर आपको उस समय एक्टिव सोर्स नहीं रहेगा, तो क्या होगा, आपको पैसा मिलेगा। जो अपना नेशनल पेंशन सिस्टम है उसमें क्या होता है कि मैं आपको दिखाऊँगा मेरा वाला, ठीक है। तो उसमें सिस्टम क्या है कि उसमें दो पार्ट है, एक है लमसम और एक है एनुइटी। तो 65 में अगर मान लो कोई बूढ़ा का दिमाग खिसक गया और अगर वो मान लो पूरा का पूरा पैसा लमसम अगर वो लोग अलाउ कर दिए, तो तुम अगर पूरा पैसा लमसम में उठा के तुम जुआ सट्टा में खेल के उड़ा दिया, तब तो पूरा पर्पस ही डिफीट हो गया ना। तो इसीलिए उसमें कंपलसरी रेगुलेशन है कि तुम लमसम जो है वो 40 या फिर 60 परसेंट तक ही उठा सकता है। बाकी जो बैलेंस जो है, अगर अगर लमसम 40 होगा तो तुम्हारा एनुइटी वाला 60 होगा, मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं है, I am confuse in 40 and 60, but ratio 40 60 का ही है, मोस्टली लमसम is 40 percent. तो बैलेंस जो 60 परसेंट है वो कंपलसरी तुमको एनुइटी के फॉर्म में ही मिलेगा, समझ रहे हैं? फिर उसमें होता है कि तुमको मंथली चाहिए, क्वार्टरली चाहिए, ईयरली चाहिए, हाफ ईयरली चाहिए, कैसा चाहिए, बट वो तुम उसको डिनाई नहीं कर सकता, वो तुमको वैसे ही मिलेगा। समझा क्या बोल रहे हैं हम, ठीक है। तो ये देख लो, ठीक है, अब यहाँ पर बोल रहा है कि ऐसा क्यों हुआ है। माने अगर तुम देखेगा तुम्हारा आ, तुम्हारा तीन लोग मरा है, बट जब तुम ये मल्टीप्लाई करेगा ना 200 इंटू एक मिनट, जब तुम ये वाला करेगा तुम्हारा 200 इंटू क्यू सिक्सटी फाइव, तो ये तुम्हारा आएगा 2.8 समथिंग आएगा, ठीक है। तो तुम एक्सपेक्ट किया था कि 2.8 लोग मरेगा, बट मर गया तीन, तो ज्यादा मर गया, तो इसलिए तुमको मोर्टेलिटी प्रॉफिट हो रहा है ना। एक्सपेक्टेड इतना लोग मरना था, ज्यादा लोग मर गया तो अच्छा बात है ना, क्योंकि स्ट्रेन तो नेगेटिव है, ठीक है। For the lump sum benefit, this created a mortality loss as the benefits paid out were more than the reserve held. For the annual income benefit, a death will lead to release of reserve as no future benefit will be necessary. With more deaths than expected, the release of reserve was larger than expected, which led to a mortality profit on the annual income benefit. In total, the mortality profit of the annual income benefit outweighs the mortality loss of the lump sum benefit. Lump sum क्या पचास हजार है ना, बट एनुइटी तो आपको हर साल उन्नीस हजार देना पड़ेगा, तो जब उसका ईपीवी निकालेंगे तो वो पचास हजार से ज्यादा आएगा। तुम समझो यहाँ पर ये लोग क्या बोल रहे हैं कि मर गया ज्यादा लोग, तो अपने को देना पड़ा कितना, पचास हजार तीन लोग को देना पड़ा, कंपेयर टू अपने को देना कितना पड़ता पचास हजार इंटू टू पॉइंट एट। बट ये तो ठीक है, यहाँ पर अपने को नुकसान हुआ ठीक है, बट जो एनुइटी वाला जो पार्ट है, जो अपने को अब क्या हुआ एनुइटी में अपने को, अपने सोचे थे कि अपने को टू पॉइंट एट लोग जो लोग मरा है तो ये लोग को अपने को एनुइटी नहीं देना पड़ेगा, बट एग्जैक्ट में कितना लोग मरा है, तीन लोग मरा है, तो ज्यादा लोग को एनुइटी नहीं देना पड़ेगा, ज्यादा लोग को एनुइटी नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो जो लमसम है उसमें इसको नुकसान हुआ है कि भाई वो सोचा था 2.8 लोग मरेंगे बट मर गए तीन लोग। अगर वो सोचा है 2.8 लोग मरेंगे मर गए तीन लोग, तो जो लमसम है उसमें नुकसान हुआ है। लमसम क्या पचास हजार में नुकसान हुआ है ना, क्योंकि वो सोचा था इतना बट मर गए इतना, तो उस पार्ट में नुकसान हुआ है। बट जो एनुइटी है उस पार्ट में प्रॉफिट हुआ है कि ये सोचा था कि 2.8 लोग को नहीं देना पड़ेगा बट अब तीन लोग को नहीं देना पड़ेगा। एंड दोनों में अगर कंपेयर करेगा लमसम में और तुम्हारा एनुइटी में, तो ज्यादा पगड़ा भारी तुम्हारा एनुइटी का है, इसलिए नेट नेट अपने को फायदा हुआ है, ठीक है।
नहीं, हाँ तुमको तो समझ में ही आ रहा है भाई। जो लमसम होता है, जो एश्योरेंस जो प्रोडक्ट होता है कि मरने से जो पैसा मिलता है, तो इंश्योरेंस में क्या होता है, ज्यादा लोग मरेंगे तो अच्छा है ना, लेकिन या तो सॉरी ज्यादा लोग मरेंगे तो खराब है। इंश्योरेंस में क्या होता है, ज्यादा लोग मरने से स्ट्रेन ज्यादा आएगा। इंश्योरेंस प्रोडक्ट में क्या होता है, तुम सोचा था पाँच लोग मरेंगे तो पैसा पाँच लोग को देना पड़ता, बट मर गए आठ लोग तो आठ लोग को पैसा देना पड़ेगा ना। यही एनुइटी में उल्टा है, इसीलिए। ठीक है। नेक्स्ट देखो question number nine. A life insurance company issued a last survivor whole life assurance policy on 1st January 2020 to a male life age at 60 exact. तो मेल लाइफ का एज कितना है 60, फीमेल लाइफ का एज कितना है 57। ठीक है, क्या कर रहा है, होल लाइफ एश्योरेंस पॉलिसी ले रहा है एक एक दो हजार बीस को। The sum assured, अपना जो बेसिक सम एश्योर्ड है वो है अपना एक लाख, is paid at the end of the year of second death. तो क्या लास्ट सर्वाइवर है और end of year of death है। एनुअल प्रीमियम अपने को दे दिया है, एनुअल प्रीमियम है वन फोर नाइन फाइव का, annually in advance while at least one of the lives is alive. ये भी क्या है, last survivor. Calculate showing all working the prospective reserve in respect of this policy on thirty first December दो हज़ार बाईस। थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार बाईस मतलब क्या हो जाएगा, तीन साल। वेरी गुड, दो हज़ार बीस, इक्कीस और बाईस। ठीक है, if both lives are alive only the female life is alive. अगर दोनों लाइफ जिंदा है और खाली अगर फीमेल जिंदा है, पीएमए पीएफए चार परसेंट। ठीक है, तो बोथ लाइफ्स आर अलाइव, पहले बोथ का कर लेते हैं। तो we three कैसा बनेगा, we three में क्या होगा, एक लाख इंटू ए, तीन साल बाद क्या हो जाएगा, sixty three sixty bar minus one four nine five A due sixty three sixty bar. और यही अगर तुम एश्योरेंस को कन्वर्ट करेगा, A sixty three sixty bar is one minus D A due sixty three sixty bar and A due sixty three sixty bar is what, single plus single minus joint. So this is what, A due 63 plus A due 60 minus A due 63 60. ठीक है, ये हो गया बोथ के लिए।
सिंगल वाला तो बहुत इजी है, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है, फीमेल लाइफ अलाइव है तो खाली फीमेल के लिए करेंगे, हाँ, तो क्या हो जाएगा, एक lakh A sixty minus P A due sixty. दो मिनट का ब्रेक है, क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन सॉल्व करो।
Sir, in question 8, reserve formula is EPV of future outgo minus EPV of future income. No. Why did you add both? Add कहाँ किया मैंने? Question number 8. भाई कंपनी के लिए तो ये भी आउटफ्लो और ये भी आउटफ्लो, ये दोनों ही आउटफ्लो है। अगर मर गया तो ये देगा और एनुइटी देगा जिंदा रहने से। और कंपनी में मतलब, अ, ल-, ये एनुइटी प्रोडक्ट है ना, तो कंपनी के पास में पैसा स्टार्टिंग में ही आ गया होगा, तो इनफ्लो तो कुछ भी नहीं है कंपनी का, जो भी है सब आउटफ्लो है। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 10 में आओ। The force of interest is a function of time and at any time t measured is given by this. Delta t हम लोग को दे दिया, you are given VT. Calculate showing all workings the values of A, B and C. ठीक है, अ, दो इक्वेशन है ना और तीन अननोन है। अच्छा ठीक है, कैसे करेंगे एबीसी का वैल्यू? नहीं, कैसे करेंगे और बी का वैल्यू भी
इंटीग्रेट करेंगे ना,
किससे इक्वेट करेंगे?
E plus
ना, उससे तो नहीं आएगा।
अरे इसको इंटीग्रेट करेंगे पहले।
हाँ कर देते हैं।
हाँ, then compare करेंगे।
अच्छा हाँ, कंपेयर करने से आएगा, कंपेयर करने से आएगा, सही बोल रही है एकदम।
हाँ कंपेयर करने से आएगा, वेरी गुड। तो तुम्हारा टी के संग है 0.04, तो ये तुम्हारा हो गया ए, और B by two is what 0.01, ऐसे होगा। और ए बी निकल जाएगा तो फिर सी भी निकल जाएगा। सॉल्व करो उसको। अब ये पता चल गया तो तुम पहले ये वाला कर लो। तो दूसरा वाला के लिए क्या करेंगे, वी फाइव पहले निकाल लो। वी फाइव कैसे आएगा, e to the power minus zero point zero four into five plus zero point zero one into twenty five, ये हम लोग का वी फाइव आ गया है ना। एंड अगर हम लोग को निकालना है V T when t is greater than 5, so this is what V5 into exponential minus integration 5 से t c ds, है ना। So this is V5 e to the power minus c t minus 5, and V5 is what? V5 is e to the power minus 0.45. So final इसका जो आएगा this will be e to the power minus 0.45 minus ct. ct आ रहेगा, चेक करो तो, हाँ, प्लस 5c। अब दोनों को इक्वेट करना पड़ेगा, इक्वेट करके आंसर निकालना पड़ेगा। तो इक्वेट करने का मतलब क्या है, अपने को ये करना पड़ेगा minus zero point four five minus C T plus five C is equal to what, minus zero point zero five T minus zero point two, तो क्या होगा, C is what, zero point zero five. फिर बोल रहा है 1000 is invested at time 2 for a period of 7 years. Calculate showing all working the accumulated value of this investment at time 9. So 1000 into A क्या होगा बताओ, 2 2 2 2 9, which is 1000 into 1 by V 2 to 9, which is what, 1000 into 1 by V two to nine है ना, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, V zero to nine divided by V zero to two, तो basically V nine by V two, so this is one thousand into V two by V nine. ठीक है, इसको सॉल्व कर लेंगे। Calculate showing all working the rate of interest earned on the investment in part 2. Rate of interest earned, तो बेसिकली अब ये मेरा जो अक्यूमुलेटेड वैल्यू आएगा यहाँ से, accumulated value will be 1698। तो बहुत सिंपल हो गया ये तो, है ना। तो क्या निकालेंगे, 1000 into 1 plus I to the power 7 is 1698 point जो भी है, तो यहाँ से मेरा आई आ जाएगा, राइट? नहीं, express your answer as a percentage rounded to 3 decimal places as a nominal rate of interest per annum convertible quarterly बोला है। तो या तो ऐसे कर सकते हैं, आई से आई फोर निकाल सकते हैं और फिर डायरेक्टली आई फोर निकाल सकते हैं। बेसिकली जो भी अक्यूमुलेशन फैक्टर है that is 1 plus I four by four to the power four into seven. Accumulation factor क्या होगा, 1698 by 1000। A continuous payment stream is received at the rate of rho T 8 to 13. Calculate showing all working the present value of the payment stream at time 0. So integration 8 to 13, 5 e to the power minus, sorry, 5 e to the power क्या होगा बोलो, 0.03 t exponential minus integration कहां पर लेके आएंगे, 8 पे, कहां से, t से, और अपने को ये क्या दे दिया है, 0.05 ds होगा ना, क्योंकि c का वैल्यू तो हम लोग ऑलरेडी निकाल चुके हैं, यस और नो। C का वैल्यू क्या निकाले थे, हाँ ठीक है। और फिर अपने क्या कर सकते हैं, this whole into V zero to eight, solve कर लेंगे इसको, हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन में आओ। A life is 35 exact purchases a 30 year term insurance with the sum assured of 2 lakh payable immediately on death. So क्या बोल रहे हैं, a life is 35 exact. So X मेरा कितना है, 35 exact purchases a 30 year term insurance with sum assured of how much, Two lakhs payable what immediately on death. हम लोग को मंथली प्रीमियम दिखाना है और हम लोग को बेसिस क्या दे दिया है, A M ninety two select, interest दे दिया फोर परसेंट, इनिशियल एक्सपेंस दिया one twenty at issue plus thirty percent of the first monthly premium, renewal expense two percent of the second and subsequent monthly premium. तो सबसे पहले इक्वेशन बनाएंगे इसके लिए। So twelve P A due thirty five select thirty, और एक साल में कितना बार, बारह बार, and this is what two lakhs A bar, हाँ बोलो A bar thirty five select one thirty. क्यों? क्योंकि क्या है ये टर्म इंश्योरेंस बोला है ना, फिर अपने को एक सौ बीस बोला है, फिर अपने को बोला है पहला प्रीमियम का तीस परसेंट, और फिर अपने को बोला है zero point zero two of the entire premium equation less zero point zero two of P पहला वाला, करेक्ट है? A due thirty five select thirty twelve, माने पूरा माइनस पहला वाला। तो यहां से मेरा पी आ जाएगा इसको सॉल्व करने से, यहां से मेरा जो पी आ जाएगा that will be forty seven point seven three per month. देख लो इसको। फिर हम लोग को बोल रहे हैं write down an expression for the retrospective reserve after twenty five years. The retrospective reserve expressed as a percentage of the sum assured is three point three percent. Explain why this percentage is relatively small. ठीक है, सो पहले हम लोग को रेट्रो रिजर्व निकालने बोल रहा है पच्चीस साल बाद। सो रेट्रो में क्या होता है, जो भी बेनिफिट्स मिला है, so twelve P A due thirty five twenty five twelve, माने इनफ्लो माइनस आउटफ्लो का एक्सपेक्टेड अक्यूमुलेशन। सो इनफ्लो क्या है, twelve P A due thirty five twenty five twelve minus outflow क्या, मैंने बेसिकली क्या क्या बेनिफिट्स दिया है, दो लाख रुपए का कवर दिए हैं, कितना साल बोलो, पच्चीस साल का कवर दिए हैं, राइट। ये खर्चा हुआ है मेरा minus one twenty minus zero point three P minus zero point zero two into twelve P A due thirty five select twenty five twelve minus one by twelve. ये पूरा चीज जो मैंने किया है ना, ये पूरा चीज अब अक्यूमुलेट होगा, ये पूरा चीज अब अक्यूमुलेट होगा। One point zero four to the power twenty five by twenty five P, very good.
इसको सॉल्व करेंगे। देखो टर्म इंश्योरेंस में क्या होता है ना, मरेंगे तो ही पैसा मिलता है। एंड बेसिकली ये लोग क्या बोल रहा है कि जो रिजर्व आ रहा है वो बहुत एक छोटा परसेंटेज है ऑफ द सम एश्योर्ड। क्यों? Because वही प्रोबेबिलिटी होगा। चीज समझो ना, रिजर्व क्यों बना रहे हैं कि भाई आज जैसे मान लो तुमको एक चीज समझाता है, एक करोड़ एक सौ डबल जीरो ट्रिपल जीरो, ठीक है, एक सौ लाख बेसिकली, ठीक है, एक सौ लाख का जो प्रीमियम आता है वो पंद्रह हजार आता है मोटा मोटी, पंद्रह हजार। अभी मैंने कराया बजाज से, तो उसमें बहुत ही कम प्रीमियम लगा है, बहुत ही कम प्रीमियम लगा है। तो ये कितना परसेंटेज होगा, ये क्या परसेंटेज है? मतलब एक लाख इज वन परसेंट, ठीक है, सॉरी एक, एक सौ लाख है ना, तो एक लाख इज वन परसेंट, तो this is zero point one five percent. तो वही बोल रहा है ना कि रिजर्व जो बनाया है because पैसा पहला बात मरने से ही मिलेगा, तो वही, वही बेसिकली होगा उसका कि यही प्रोबेबिलिटी है मरने का। तो जब जो है मेरा सम है उसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो जो कॉस्ट आ रहा है वो तो और भी कम आ रहा होगा, क्योंकि रिजर्व में तुम्हारा हल्का फुल्का प्रॉफिट का भी तो एलिमेंट होगा ना। प्रीमियम जो मैंने रखा होगा तो प्रीमियम तो थोड़ा ज्यादा रखा होगा ना कॉस्ट से, वही चीज है। The reserve is a very small percentage of the sum assured. This is because the benefit is only payable on death and there is only small probability of death during, uh, each year during the term. ठीक है, मैंने जो डेथ का जो प्रोबेबिलिटी होगा वो बहुत छोटा होगा, बट यही if you convert a TA into endowment insurance तो तुम देखता ये भी शूटअप हो जाता, ये वाला, ये वाला भी शूटअप हो जाता। मतलब बेसिकली टर्म इंश्योरेंस से जैसे ही तुम इसको एंडोमेंट इंश्योरेंस में करता है तो ये पूरा शूटअप हो जाता, मतलब ठीक है, क्योंकि उस केस में क्या है, उसको बैक ऑफ the mind क्या है, मेरे को पैसा तो देना ही है, ठीक है, ये है। तो this completes our April 2024 paper. बाकी देखो कराने में सब करा दिया है। नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट जो, जो दो वीक्स है हम लोग का एजेंडा ये रहेगा कि हम लोग डाउट्स कर लेते हैं वीक में एक दो क्लास करके, एंड मैं आपको थोड़े आई आई के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दूंगा, ठीक है। एग्जाम के पहले तक जितना होगा मैं करा दूंगा डाउट्स और आई आई के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। Thank you all of you. Just divide it ना, मतलब how much time should we invest for a 10 to 15 mark question? Like in, uh, 3 hours you need to do 100 marks, so you have, uh, 180 minutes for 100 marks. So मतलब वही अप्रॉक्स बता रहा हूँ, जैसे so approximately 1.8 minutes for each mark, so 10 marks is eighteen, eighteen, 18 to 20 minutes, ठीक है। Thank you all of you. Now someone is saying that could you please explain part 3 sir, number 7 का पार्ट 2। हाँ ठीक है, मैं समझा दे रहा हूँ। 7 कौन सा क्वेश्चन है?
सेवन का पार्ट टू में क्या प्रॉब्लम हो गया भाई? सेवन का पार्ट टू में हम लोग को डेटा दे दिया, मतलब जो लोग भी बोल रहे हैं ना कि सेवन का पार्ट टू समझाने, समझा तो मैं दे रहा हूँ, बट वो लोग का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर नहीं है। सेवन का पार्ट टू में बोल रहा है life age fifty will not be in the population at the end of the fifth year, मतलब पाँच साल में मरने का प्रोबेबिलिटी मांग रहा है, ठीक है। तो पाँच साल में बेसिकली क्या हो रहा है ध्यान देना, पाँच साल में मरने का प्रोबेबिलिटी मांग रहा है। तो आज एक लाख लोग जिंदा हैं, पाँच साल के बाद में eight four nine zero six लोग जिंदा हैं, तो इतने लोग मर गए डिवाइडेड बाय आज कितने लोग जिंदा हैं, सॉरी मतलब not be in the population, so not be in population is due to two reasons, एक हो गया आपका डेथ और एक हो गया आपका विड्रॉल, तो दोनों का मेरे को वो चाहिए, ठीक है। फिर हम लोग को बोलते हैं life age fifty four will remain in the population, दो साल सर्वाइवल प्रोबेबिलिटी मांग रहा है, सो A L fifty six by A L fifty four करेंगे इसमें तो, ठीक है। Fifty five will die during the next three years, so तीन साल जो मरा है फिफ्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स और fifty seven, right, next three years बोल रहा है, तो पचपन में मरा है one forty one plus one forty eight plus one fifty five, तो तीन साल में तीन लोग मरे हैं, होल डिवाइड बाय आज कितने लोग जिंदा हैं, विच इज eight four nine zero six. फिर बोलता है life age fifty exact will withdraw between the ages, तो पाँच साल में विड्रॉ कर रहा है, withdraw between the ages fifty five and fifty nine, तो चार साल हो रहा है अपना। चार साल कैसे हो रहा है, ये फिफ्टी फाइव है, ये फिफ्टी सिक्स है, ये फिफ्टी सेवन है, ये फिफ्टी एट है और ये फिफ्टी नाइन है, तो एक दो तीन चार, ठीक है ना। तो चार साल में क्या क्या विड्रॉल्स का आ रहा है, आ, आ रहा है इक्कीस सौ, चौदह सौ, फिर आ रहा है साढ़े नौ सौ और फिर आ रहा है सात सौ। तो इन सबका सम डिवाइडेड बाय फिफ्टी एग्जैक्ट बोल रहा है, तो पचास पे क्या है, तो बेसिकली क्या करेंगे, इक्कीस सौ प्लस चौदह सौ प्लस नाइन फिफ्टी प्लस सेवन हंड्रेड बाय एक लाख। बेसिकली आपको डबल डेक्रीमेंट टेबल दे दिया है और वही करना था अपने को सॉल्व, ठीक है। Thank you all of you.